नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, 24 अगस्त 2023 को जो बिहार टीचर का एग्जाम हुआ था उसका Second shift का सेट सीरीज एच का हम लोग आंसर मिलाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि बिहार मद्य निषेध और उत्पाद शुल्क संशोधन अधिनियम 2022 के अनुसार शराब की ढुलाई करने वाले वाहनों को छोड़ने हेतु जुर्माने के रूप में उनकी बीमित राशि का कितना प्रतिशत देना होगा? इसका करेक्ट आंसर है 10% देना होता है या तो 5 लाख रुपए देना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 2 में है कि एयरबस एवं बोइंग के मुकाबले किस देश ने सी नाइन वन नाइन यात्री विमान बन-, बनाया है? तो इसका करेक्ट आंसर है चाइना ने बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, कृति राज किस खेल से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये भारोत्तोलन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, फोर में कह रहा है कि बिहार उद्योग विभाग द्वारा जारी औद्योगिक विकास रैंकिंग 2022 में किस जिले ने सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है सीवान ने सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए न्यायालय निम्नलिखित में से किस कर यानी किस रीट को जारी कर, रीट जारी करता है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों जारी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा बांध महानदी पर स्थित है? इसका करेक्ट आंसर हीराकुंड बांध। दोस्तों जब हम लोग सेट प्रैक्टिस कर रहे थे तो आपको जो कि एक्स्ट्रा फैक्ट में आपको साइड से बताए थे कि इसे याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हीरा महान लोग पहनते हैं, यानी हीरा कुंड बांध महानदी पर उड़ीसा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7 कि अल अक्सा मस्जिद हाल जो कि हाल ही खबरों में थी किस शहर में है? तो इसका करेक्ट आंसर है जेरूसलम में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8 कि नाटो का कौन सा सदस्य है? तो इसका करेक्ट आंसर है कि डेनमार्क और बेल्जियम ये दोनों है, तो यानी इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त में एक से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9 कि एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य किसके साथ संबंध है? तो इसका करेक्ट आंसर है जी ट्वेंटी से संबंधित है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, टेन में आपसे ये पूछा गया था कि क्वाड के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसका करेक्ट आंसर है उपर्युक्त में से एक से अधिक, इसका आंसर हो जाता है डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 11 कि कौटिल्य किस स्थान, किस, अ, स्थान में राजनीति और अर्थशास्त्र के प्राध्यापक थे? तो इसका करेक्ट आंसर है तक्षशिला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ट्वेल्व में ये पूछा गया आपसे कि बिहार के, बिहार में 1781 के विद्रोह के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसका करेक्ट आंसर है कि यह जमींदारों द्वारा किया गया विद्रोह था। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टीन, थर्टीन में आपसे ये पूछा गया था कि भारत ने किस देश के साथ मिलकर net zero innovation virtual centre बनाने की घोषणा की है? इसका करेक्ट आंसर है ब्रिटेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14 भारत की नौ उद्घाटित संसद में सांसदों की कुल सीट जो कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 888 सीट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने किसान बीमा दावों के दावों के लिए कौन सा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? इसका करेक्ट आंसर है Digi claim platform. Next question है कि नासा ने मून टू मार्स प्रोग्राम के प्रमुख के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है अमित क्षत्रिय को। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवनटीन कि भारत में उन्नीस सौ बावन की राष्ट्रीय वन नीति में उल्लिखित देश के कुल भौगोलिक क्षेत्र में वन क्षेत्र का वांछित प्रतिशत कितना होना चाहिए? तो इसका करेक्ट आंसर है तैंतीस प्रतिशत होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा स्थानांतरित कृषि का स्थानीय नाम है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त में से एक से अधिक। दोस्तों स्थानांतरित कृषि के बारे में शिफ्ट वन में भी क्वेश्चन पूछा गया था। स्थानांतरित कृषि यानी झूम की खेती भी उसे कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अमेजन बेसिन में एक बड़े मकान को क्या नाम दिया गया है जिसकी छत की तिरछी खड़ी ढाल होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B maloka. Next question है, ऐतिहासिक दक्षिणा पथ नामक क्षेत्र का विस्तार है। इसका करेक्ट आंसर है विंध्याचल पर्वत श्रेणी से कावेरी की नदी के मध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन कि अरब सागर और बंगाल की खाड़ी के अपवाह के तंत्र के बीच मुख्य जल विभाजक है। तो इसका करेक्ट आंसर है दिल्ली रिज, अरावली पर्वत श्रेणी एवं सह्याद्री और अमरकंटक की पहाड़ियाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शीतकाल में उत्तर पश्चिम भारत में सक्रिय रहने वाले पश्चिमी विक्षोभ का उत्पत्ति स्थल है। तो इसका करेक्ट आंसर है बाईस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पश्चिमी एशिया का भूमध्य सागरीय तटीय क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री में आपसे ये पूछा गया था कि जीटी ट्रीवार्था के अनुसार भारत में एएम प्रकार की जलवायु का क्षेत्र है। तो इसका करेक्ट आंसर है पश्चिमी घाट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तरी भारत में शीतकाल में उपजाई जाने वाली चावलों की फसलों के स्थानीय नाम है। इसका, इसका आंसर हो जाता है उपर्युक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सी मध्यवर्ती गंगा के मैदानी क्षेत्र कृषि जलवायु प्रदेश की विशेषता नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है उपर्युक्त में से कोई नहीं, option number E. Next question है ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स में ये आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा शीत कटिबंध में आता है? तो इसका करेक्ट आंसर है उपर्युक्त में एक से अधिक। क्वेश्चन नंबर 27 देखेंगे। 27 में आपसे ये पूछा गया है कि सतलज और काली नदियों के बीच स्थित हिमालय के भाग को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? इसका करेक्ट आंसर है कुमायूं हिमालय के नाम से जाना जाता है। अब 28 है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसका करेक्ट आंसर है कि 2011 की जनगणना के अनुसार सिक्किम की जनसंख्या 6 लाख है। अगर आपसे पूछे कि सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है तो वो सिक्किम ही है। क्वेश्चन नंबर है 29, किस वर्ष बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 1929 में। दोस्तों मैं आपसे एक यूट्यूब के कम्युनिटी पर क्यूज डालता था तो ये क्वेश्चन एक बार मैंने पोस्ट किया था कि बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन कब हुआ था, 1929 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा विद्रोह या आंदोलन लंबी दाढ़ी रखने पर कर लगाए जाने के कारण हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है उपर्युक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 31, किस षड्यंत्र के मामले में तीन अंग्रेजों को साजिश करने के लिए कारागार में अवरुद्ध किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए मेरठ षड्यंत्र मामला। नेक्स्ट क्वेश्चन है 32 कि पूना पैक्ट का उद्देश्य था, तो इसका करेक्ट आंसर है कि दलित वर्ग का राजनीतिक प्रतिनिधित्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रथम अखिल भारतीय कांग्रेस समाजवादी सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है उपर्युक्त में से कोई नहीं, क्योंकि इसका आंसर अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी फोर। थर्टी फोर में ये आपसे पूछा गया कि biography of Kunwar Singh and Amar Singh के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है कार्ली किंकर दत्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुभाष चंद्र बोस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन में किसको हराकर अध्यक्ष बने थे? तो इसका करेक्ट आंसर है पेट्टा पट्टाभी सीतारामैया। दोस्तों ये जब सेट प्रैक्टिस कर रहे थे आपको विशेष रूप से ध्यान दिलवाए थे कि इसे खास ध्यान रखना है, क्योंकि ये महात्मा गांधी जी के ये तरफ से ये उम्मीदवार थे पट्टाभी सीतारामैया, और उन्नीस सौ उनचालीस के त्रिपुरी अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस ने इसे हराकर कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 36 में है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के विषय में निम्नलिखित में से क्या सत्य है? तो इसका करेक्ट आंसर है उपर्युक्त में एक से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है 37, इनमें से कौन सा समाचार पत्र न्यू इंडिया से संबंधित थे? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B Annie Besant. New India पत्रिका के लेखक है एनी बेसेंट। दोस्तों ये सभी क्वेश्चन हम सेट में करवाए हुए हैं, कई क्वेश्चन इसमें जो कि सेट में प्रैक्टिस करवाए थे जो कि सेट में नहीं भी था तो हम अलग से साइड से एक्स्ट्रा फैक्ट्स में आपको बताए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 38, भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान किसने स्वदेश बांधव समिति का गठन किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है option number C Ashwini Kumar Dutt. Next question है कि चंपारण नील आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर है उपर्युक्त में एक से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस तिथि को अगस्त क्रांति 1942 के दौरान लिनलिथगो ने पटना एवं इसके आसपास के भीड़ पर गोली चलाने का आदेश दिया था? तो इसका करेक्ट आंसर है उपर्युक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समुद्र पारीय भारतीय नागरिकता योजना भारत में निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा प्रारंभ की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है उपर्युक्त में से कोई नहीं है। आप सिर्फ अभी आंसर मिला लीजिएगा, डिस्कशन इसका डिटेल में बाद में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत में कठोर जाति व्यवस्था के लोप होने के मुख्य कारण के रूप में जाना जा सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर है उपर्युक्त में एक से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है 43 कि भारत की केंद्रीय सरकार का पंचायती राज मंत्रालय निम्नलिखित में किस वर्ष निर्मित हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है 2004 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 44 इनमें से कौन विश्वास करता था कि एक साम्यवादी समाज भविष्य की का प्राकृतिक समाज था? तो इसका करेक्ट आंसर है कार्ल मार्क्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है इनमें से कौन दी सोशल कॉन्ट्रैक्ट पुस्तक का लेखक है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये है Jean Jacques Rousseau. Next question है निम्नलिखित आंदोलन में किसका भारतवर्ष के अंतर्गत बहुउद्देशीय परियोजनाओं के विरुद्ध शुभारंभ किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी नर्मदा बचाओ आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है 47 में आपसे ये पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत के संविधान के अंतर्गत मूल कर्तव्य है? तो इसका करेक्ट आंसर है उपर्युक्त में एक से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है 48 कि Pakistan or the partition of India किसने लिखा? इसका करेक्ट आंसर है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने लिखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आयरलैंड को जबरदस्ती यूनाइटेड किंगडम में कब मिलाया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है 1801 ईस्वी में मिलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 50 कि सर्व शिक्षा अभियान किसने प्रारंभ किया? तो इसका करेक्ट आंसर है अटल बिहारी वाजपेयी ने प्रारंभ किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्रीलंका कब स्वतंत्र हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है 1948 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अन्नपूर्णा योजना राशन कार्ड किसके लिए है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये है कि वृद्ध वो गरीब लोग जो पैंसठ वर्ष से अधिक के हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है 53, इसमें मिलान करना है इसमें मिलान ये करना है कि नील के पौधे लगाने वाले का आंदोलन कहाँ हुआ था और खेतिहर सत्याग्रह, कपास मिल मजदूरों का सत्याग्रह और असहयोग आंदोलन को बंद करने के लिए जो आंदोलन हुआ था वो तो चौरी चौरा हुआ था। इसका करेक्ट आंसर आप मिला लीजिएगा। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, एक का दो, बी का तीन, सी का एक और डी का चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में प्रेस की स्वतंत्रता लोगों को प्राप्त है क्योंकि, तो क्योंकि यह अभि विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार में निहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव में मिलान करना है कि कुछ प्रांतों में संसाधनों की उपलब्धता और संबंधित प्रांतों के नाम है। खनिज संसाधनों की संपन्नता, संपन्नता परंतु औद्योगिकरण की कमी, तो औद्योगिकरण की कमी, तो इसका आंसर आपको बताते हैं। पचपन का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी एक का दो, बी का एक का एक, बी का दो और सी का तीन और डी का चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिमालयन यू नामक औषधीय पौधा भारत के निम्नलिखित में से किन प्रांतों में पाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है कि हिमालय प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी सेवन, श्वसन मूल किसमें पाए जाते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ये लवणोद्भिद में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीयक प्रदूषक है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त में एक से अधिक। ये, ये भी क्वेश्चन है ना, सेट में करवाए थे। द्वितीयक प्रदूषक मतलब होता है जिससे डायरेक्ट प्रदूषण नहीं निकलता है, ठीक है, वो किसी गैस के मिश्रण से प्रदूषित होता है, जैसे ओजोन, सल्फर डाइऑक्साइड, ये सब क्या है, द्वितीयक प्रदूषक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह का दस प्रतिशत नियम किसने दिया था? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, लिंडमैन द्वारा। दोस्तों जब इस सेट प्रैक्टिस करवा रहे थे तो ये क्वेश्चन सेट में नहीं था, लेकिन ऊर्जा से संबंधित पारिस्थितिकी तंत्र से कोई क्वेश्चन आया था तो मैंने आपसे आपको ये जो आपको बताते थे कि साथ में महत्वपूर्ण प्रश्न जो परीक्षा में बार बार पूछा जाता है वो भी हम बताते हैं सेट में, ठीक है। तो वही उसी एक्स्ट्रा फैक्ट में आपको ये बताए थे कि रेलवे एनटीपीसी में यही क्वेश्चन सेम पूछा गया था और आपको बताए थे कि ये इंपॉर्टेंट है। ऊर्जा का जो दशांश नियम होता है दस प्रतिशत ही एक स्तर से दूसरे स्तर में जाता है, वो लिंडमैन ने दिया था, ये ध्यान रखना है विशेष करके। ये आपको जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आप साइड से हम एक्स्ट्रा फैक्ट में बताएं और जिसमें हम बोल दिए कि इस पर विशेष ध्यान देना, वो कई क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में उष्णकटिबंधीय वर्षावन पाए जाते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर है उपर्युक्त में एक से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी वन।
भारत में मीथेन का मुख्य स्रोत है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए धान का खेत। मीथेन का धान के खेत से बहुत मीथेन का वहाँ पर मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वायुमंडल की किस परत का तापमान सबसे कम होता है, तो इसका करेक्ट आंसर है मध्यमंडल का तापमान सबसे कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कार्मिक पोषी स्तर में विषाक्त पदार्थों की सांद्रता में वृद्धि को कहा जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर है जैव आवर्धन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा शुष्क तारंभी अनुक्रम में अग्रगामी प्रजाति के रूप में कार्य करता है, तो इसका करेक्ट आंसर है लाइकेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है 65, रामसर सम्मेलन किसके संरक्षण से जुड़ा हुआ है? ये भी सेट में क्वेश्चन बताया हुआ है। रामसर सम्मेलन जो आर्द्र भूमि से संबंधित है, बताए थे भारत में कुल 75 अभी आर्द्र भूमि है और बिहार का पहला जो रामसर साइट है वो कांवर झील बेगूसराय में है। ये सारे चीज़ बताया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इटाई इटाई रोग किसके कारण होता है, तो इसका करेक्ट आंसर है कैडमियम के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्वस्थानीय संरक्षण के अधीन शामिल नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर है वनस्पति उद्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पारिस्थितिकी तंत्र में वाई आकार का ऊर्जा प्रवाह मॉडल किसके द्वारा दिया गया था, तो इसका करेक्ट आंसर है ओडम के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 69 कि सल्फर डाइऑक्साइड जो है एसओ टू प्रदूषण सूचित करता है, तो इसका करेक्ट आंसर है लाइकेन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य स्थित है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं, क्योंकि सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य गोवा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आई यू सी एन का मुख्यालय कहाँ है, तो इसका करेक्ट आंसर है ये स्विट्जरलैंड में है। इसका करेक्ट आंसर स्विट्जरलैंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में कितनी ऊर्जा अवशोषित होती है, सेम वही क्वेश्चन है लिंडमैन का जो है दशांश नियम है जो लिंडमैन ने दिया था, एक स्तर से दूसरे स्तर में मात्र 10% ही ऊर्जा का स्थानांतरण होता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B. Next question है 73, नीचे दिए गए श्रृंखला में गलत संख्या का ज्ञात कीजिए। गलत संख्या इसमें से कौन सा है, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए एट, आठ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नीचे दी गई तालिका में गलत संख्या ज्ञात कीजिए, तो इसका करेक्ट आंसर है 74 का ऑप्शन नंबर ए 100। नेक्स्ट क्वेश्चन है 75, 75 का आपका आंसर आ जाता है ऑप्शन नंबर ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 76।
मदन के भाई के अंकल किरण करण के पिता के भाई है, मदन और करण में क्या संबंध हो सकता है? इसका करेक्ट आंसर है उपर्युक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित श्रृंखला में लुप्त अक्षर ज्ञात कीजिए। इसका करेक्ट आंसर है जे और ई। नेक्स्ट क्वेश्चन है नीचे दी गई आकृति में कितने त्रिकोण हैं? तो इसमें कितना त्रिभुज है? तो इसका करेक्ट आंसर है तेरह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये रीजनिंग है कि आशा तीन किलोमीटर दक्षिण की ओर चलती है और फिर दाएं दो किलोमीटर चलता है, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी पश्चिम। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट्टी, नीचे दी गई श्रृंखला में गलत संख्या ज्ञात कीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए आठ सौ बहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी निश्चित कूट में दो सौ छप्पन का अर्थ यू आर गुड है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए आठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी टू, ये छह सड़कें जो एक देश की ओर आती है उन्हें एक्स वाई जेड अक्षरों में वन टू थ्री अंकों द्वारा, ये क्वेश्चन का आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी थ्री कि निश्चित कूट में दिल्ली को सी सी I D D लिखा जाता है, इसका आंसर है option number A A M J X V S. Next question है कि बिना दोहराव के अंक zero one two three four का उपयोग करते हुए कितनी चार अंकीय संख्याएं बनाई जा सकती है। इसमें एक चीज़ ध्यान रखना है कि जो जीरो है, जब बिना अंक दोहराव किए करेंगे, जब बनाएंगे संख्या, तो एक चीज़ इसमें खास बात यह है कि जब पाँच अंकी पाँच अंक दिया हुआ है, ठीक है, लेकिन जब जीरो यूज करेंगे तो वन या तो कुछ भी लिखिए फोर थ्री टू, तो इसमें जीरो काउंट नहीं होगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर आता है चार गुना चार गुना तीन गुना दो, यानी कि चार चौक सोलह तीन अड़तालीस दूनी छियानवे इसका आंसर आता है, ठीक है, जो कि ऑप्शन में है नहीं। इसका करेक्ट आंसर हो जाता है उपर्युक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्टी फाइव, यदि शब्द हाइट को nine six one zero eight nine two one, इसका आंसर है पचासी का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी चौदह सोलह इकतीस जीरो एक छत्तीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्टी सिक्स, निम्नलिखित शब्दों को तार्किक क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर छियासी का हो जाएगा बी दो एक तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्टी सेवन, एक व्यक्ति चार बच्चों के बीच कुछ वस्तुओं को बांटता है, ठीक है, इसका आंसर आपका आएगा सतासी का ऑप्शन नंबर ई आ जाएगा, उपर्युक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्टी एट का है, एट्टी एट का आंसर है उपर्युक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्टी नाइन, सुरेश और शशि एक काम को 11 और 17 दिनों में करता है, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी 3400 और 2200। नेक्स्ट क्वेश्चन है 90, ए का वजन बी के वजन से 25% अधिक है, इसका आंसर है 90 नंबर का आंसर हो जाता है 160। नेक्स्ट क्वेश्चन है तांबे के एक गोले का व्यास 6 सेंटीमीटर है, तो गोले को पिघलाया जाता है, फिर इसमें क्या है त्रिज्या ज्ञात करनी है, इसका आंसर है option number C 0.5 centimetre. Next question है 92 कि दो वृत्त आंतरिक रूप से स्पर्श करते हैं, उनके क्षेत्रफलों का योग 116 पाई सेंटीमीटर है और उनके केंद्रों के बीच की दूरी 6 सेंटीमीटर है, तो, तो वृत्तों की त्रिज्या, ये काफ़ी इजी इजी क्वेश्चन है दोस्तों, ये जब आप मैथ का सॉल्यूशन करवाएंगे उस समय आसानी से ये बनने वाला क्वेश्चन है, इसमें सूत्र वो रहता है, वो सूत्र से आराम से बन जाता है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 10 सेंटीमीटर और 4 सेंटीमीटर इसका त्रिज्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक तेज ट्रेन 600 किलोमीटर की यात्रा करता है, इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ये सी आ जाता है 50 किलोमीटर प्रति घंटा और 40 किलोमीटर प्रति घंटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 94, 94 का आंसर है आपका ऑप्शन नंबर आपका आ जाता है B one by three. Next question है 95 कि एक राशि 5 वर्षों में साधारण ब्याज से 50% की वृद्धि होती है, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी उनचालीस बहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक परीक्षा में कुल परीक्षार्थियों का साढ़े सैंतीस प्रतिशत छात्राएं हैं, इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी 380। नेक्स्ट क्वेश्चन है 97 minus one by, minus two by three और वन बाई टू के बीच दो संभव परिमेय संख्याएं हैं, इसका आंसर है option number B minus two by six और two by six. Next question है 98 में कि एक पिता की उम्र उसके पुत्र की उम्र की 5 गुनी है, लेकिन 15 वर्षों के बाद उसकी उम्र उसके पुत्र की उम्र की दोगुनी रह जाएगी, पिता की उम्र क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 25 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है 99 कि नीलू 1 रुपये में 2 नींबू खरीदता है और उन्हें 3 रुपये में 5 नींबू दर से बेच देता है, तो उसका लाभ क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर है 20%। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 100, एक विद्यालय में प्रत्येक विद्यार्थी या तो हिंदी या तो हिंदी या तो अंग्रेजी या दोनों बोलता है, इसका आंसर है आपका ए ऑप्शन नंबर ए 75। नेक्स्ट क्वेश्चन है 101, 101 का आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी 1। नेक्स्ट क्वेश्चन है 102 में है, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 103, इस क्वेश्चन का आंसर है आपका 103 का A one by two. Next question है 104 कि ए अनुपात बी दिया है वन बाई टू अनुपात थ्री बाई एट, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी। 104 का है बी, आठ अनुपात छः अनुपात दस अनुपात नौ। नेक्स्ट क्वेश्चन है विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? इसका करेक्ट आंसर है कोबालमिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल क्षार का संकेतक है? इसका करेक्ट आंसर है हल्दी। नेक्स्ट क्वेश्चन है जब मृदा अति क्षारीय हो तो उसमें पौधे द्वारा पौधे पैदा नहीं होते हैं, तब मृदा की गुणवत्ता में सुधार करने के लिए क्या मिलाना चाहिए? तो इसका करेक्ट आंसर है कार्बनिक पदार्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फॉरेनहाइट पैमाने पर परम शून्य का मान कितना होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए चार सौ उनसठ। दोस्तों इसका सूत्र बताए थे आपको कि एक सूत्र है जो कि फॉरेनहाइट, सेल्सियस और केल्विन में निकाल सकते हैं आराम से, ये सूत्र आपको बताया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 109 कि प्रकाश तरंगें किस प्रकार की तरंगें होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है प्रकाश तरंगें जो होता है वो विद्युत चुंबकीय तरंग भी होता है और अनुप्रस्थ तरंग भी होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा एक से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षारक से बने लवण का पीएच मान क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर है सात से कम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक गीगाबाइट बराबर होता है, इसका करेक्ट आंसर है दस सौ चौबीस एम बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया से सोडियम क्लोराइड और जल बनते हैं, यह कौन सी अभिक्रिया है? तो इसका करेक्ट आंसर है यह उदासीनीकरण अभिक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः किसका उपयोग करती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये ग्लूकोज का उपयोग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 114, पीयूष ग्रंथि का कार्य क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है उपर्युक्त में एक से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मस्तिष्क के कौन से भाग रक्तचाप को नियंत्रित करता है? तो इसका करेक्ट आंसर है मेडुला, पोन्स, मेडुला और सेरिबेलम। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका 115 का ए आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भू अस्थिर उपग्रह घूमता है, इसका करेक्ट आंसर है अस्थिर ऊंचाई पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है 117 कि प्रिज्म द्वारा सफेद प्रकाश के परिक्षेपण में कौन सा रंग अधिकतम विचलित होता है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बैगनी। दोस्तों शिफ्ट वन में क्वेश्चन ये पूछा गया था कि कौन सा रंग अपरिवर्तित होता है यानी कम विचलित होता है, तो उसका आंसर कुछ और था कि उसका हो जाएगा लाल, ठीक है, कम विचलित होता है, लेकिन अधिकतम विचलित होता है वो है बैगनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेघा गर्जन के समय निम्नलिखित में से क्या सुरक्षित है? तो इसका करेक्ट आंसर है कि खुली छतरी लेकर चलना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वतंत्र रूप से पृथ्वी की ओर गिरती हुई निकाय की कुल ऊर्जा होती है तो वो अस्थिर रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नेत्रदान में दाता की आंख के किस हिस्से को प्रतिरोपित किया जाता है? तो नेत्रदान में क्या दान, दान दिया जाता है? तो कॉर्निया को दिया जाता है। दोस्तों इस तरह 120 क्वेश्चन होता है समाप्त, और आपका कितना कौन आंसर सही हो रहा है आप कमेंट में जरूर लिखिएगा। जय हिंद दोस्तों।